नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं शशांक लखेर और इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारत और pakistan के बारे में। जी हाल ही में आपने न्यूज़ सुन ली होगी कि इमरान pakistan की सरकार चाहती है कि वापस जो भारत के साथ उनका इंपोर्ट है वो शुरू हो जाए। भारत जो है काफ़ी चीज़ों को यहाँ पे एक्सपोर्ट करता है, उनमें से एक देश है pakistan. pakistan में कॉटन और शुगर जो है काफ़ी मात्रा में भारत एक्सपोर्ट करता था। 2019 में ये जो ट्रेड है ये पूरा सस्पेंड कर दिया गया था, क्योंकि 2019 में 370 को जो है रिवोक कर दिया गया था, जम्मू kashmir से जो धारा 370 है उसको हटा दिया गया था। उसी के चलते, उसी के आंसर में pakistan ने सभी जो इंपोर्ट हैं उन पे बैन लगा दिया था, मतलब भारत से जो है कुछ भी चीज़ों का इंपोर्ट नहीं होता था। लेकिन अब दो साल बाद pakistan ये चाहता है कि वापस से जो है ट्रेड यहाँ पे शुरू हो जाए। आज के समय भारत और pakistan के रिश्ते जो है आपको मैं काफ़ी तो नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़ी जो है सुधरते हुए नजर आएंगे। बॉर्डर पे जो है बिल्कुल पीस है, सीज फायर जो है यहाँ पे नहीं हो रहा है, सीज फायर को जो है यहाँ पे नहीं तोड़ा जा रहा है एलओसी पे। दूसरी बात, वीज़ा भी जो है यहाँ पे परमिट किया जा रहा है जो प्लेयर्स हैं उनको भी, तो काफ़ी जो है आपको रिश्ते जो है सुधरते हुए नजर आएंगे। प्लस इसके अलावा जो भारत के प्रधानमंत्री और इमरान खान के बीच में जो मैसेजेस हैं वो भी जो है काफ़ी यहाँ पे एक्सचेंज हो रहे हैं। तो हम जो है ये कह सकते हैं कि थोड़े से जो है यहाँ पे रिश्ते नॉर्मल होते नजर आ रहे हैं। तो हम जूम इन करते हैं टूवर्ड्स भारत, तो यहाँ पे आपको मिलेगा भारत। सिंपली यहाँ पे मैं जूम इन करता हूँ तो ये है भारत और बाजू में ही आपको मिलेगा pakistan. भारत और pakistan की एक बहुत ही बड़ी बॉर्डर आपको देखने को मिलेगी। भारत सबसे ज़्यादा जो बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश के साथ, तो फर्स्ट पे जो है आपको बांग्लादेश देखने को मिलेगा। बांग्लादेश से जो है सबसे लंबी बॉर्डर भारत शेयर करता है। उसके, उसके बाद चाइना से जो है हमारी सेकंड नंबर पे बॉर्डर शेयर होती है, लेकिन थर्ड नंबर पे अगर आप देखोगे तो pakistan से एक बहुत ही बड़ी बॉर्डर आपको देखने को मिलेगी। राजस्थान, गुजरात, पंजाब, सो बेसिकली बहुत सारे जो राज्य हैं भारत के वो pakistan से लगते हैं। तो pakistan क्यों जो इंपोर्ट है उसको शुरू करना चाहता है, तो काफ़ी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलने वाला है। यह आर्टिकल मिंट का है, Pakistan to resume trade with India after nearly two years. तो दो साल बाद pakistan ये चाहता है कि भारत के साथ जो उसका व्यापार है वो वापस फिर से शुरू हो जाए। उसके पहले just go to Google Play Store, download M M Academy app. आपको क्या करना है, एम एम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको साइन अप करना है। यहाँ पे आप दो वीडियोज लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर्स होंगे, और फिर जो है आपको प्लान को परचेज करना है और कोर्सेज को एंजॉय करना है। यहाँ पे आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, पीडीएफ के थ्रू आपको प्रॉपर जो है रिवीजन आप कर पाओगे। तो अब हुआ क्या है, दो साल बाद pakistan ने यह डिसीजन लिया है कि हम जो है अपने जो ट्रेड है वो वापस जो है शुरू करना चाहते हैं भारत के साथ। दो साल पहले 2019 में pakistan की सरकार ने यह डिसीजन लिया था कि वो जो है अपने सब ट्रेड यहाँ पे सस्पेंड कर रहा है भारत के साथ, क्योंकि भारत ने रिवोक्ट किया था 370 को। उसके बाद दो साल बाद 2021 में pakistan ने यह अनाउंसमेंट की है कि हम जो है कॉटन और शुगर का जो इंपोर्ट है, मतलब कपास और शक्कर का जो इंपोर्ट है, तो हम जो है वापस ये शुरू करना चाहते हैं। अब ऐसा क्यों है, pakistan की सरकार ने ये डिसीजन क्यों लिया है, उसके पहले आपको समझना होगा ट्रेड को।
भारत और pakistan के बीच की अगर हम ट्रेड की बात करें तो आपको ट्रेड जो है काफ़ी बढ़ता हुआ नजर आएगा। ये मैं बात कर रहा हूँ वहाँ से तीन साल पहले की, 2017-18 में अगर आप देखोगे तो 1.92 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड रहा है, जहां पे करीब आपको 6% की बढ़त भी देखने को मिलेगी। वहीं अगर मैं 2018 से 19 की बात करूं तो करीब 7% का ट्रेड रहा है और करीब 2 बिलियन डॉलर का ट्रेड जो है भारत और pakistan के बीच में था। 2019 में जब भारत सरकार ने 370 को रिवोट किया, उसके बाद जो है pakistan ने ट्रेड पे बैन लगा दिया। pakistan की सरकार ने ये डिसीजन लिया कि हम जो है कोई ट्रेड नहीं करना चाहते भारत के साथ और इंपोर्ट और बैन लगा दिया कॉटन और शुगर पे। pakistan के जो नए फाइनेंस मिनिस्टर हैं हमाद असर, उनका ये कहना है कि ये जो डिसीजन है ये इसलिए लिया जा रहा है क्योंकि pakistan में जो प्राइजेज हैं वो आपको काफ़ी बढ़ते हुए नजर आएंगे। pakistan की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको स्पेसिफिक प्रोडक्ट की जो है यहाँ पे ज़रूरत है। pakistan की सरकार ये कहती है कि हम जो है शुगर का इंपोर्ट करेंगे, लेकिन इसके अलावा जो है हम और वर्ल्ड से भी जो है यहाँ पे खरीदेंगे। pakistan की सरकार ये कहती है कि शक्कर का जो इंपोर्ट है हम इसलिए अलाउ कर रहे हैं क्योंकि अगर हम पूरे विश्व में देखते हैं तो शुगर के प्राइजेस जो है वो काफ़ी बढ़ते हुए नजर आएंगे और इससे जो है इंपोर्ट जो है पॉसिबल नहीं है। तो भारत से ही जो है खरीदना यहाँ पे सही है क्योंकि भारत में प्राइस जो है काफ़ी कम आपको देखने को मिलेगा। अगर हम pakistan और भारत के शुगर के प्राइस के कंपैरिजन की बात करें तो pakistan में जो है आपको प्राइस काफ़ी हाई देखने को मिलेगा, वहीं india पे जो है प्राइस काफ़ी लो है। तो pakistan की सरकार ने प्राइस को देखते हुए ये डिसीजन लिया है कि हम जो है जो शुगर के ट्रेड को जो है वापस रीओपन करेंगे और pakistan 0.5 मिलियन टन का जो है इंपोर्ट यहाँ पे करेगा। अगर हम बात करें pakistan में कॉटन की, तो कॉटन की जो डिमांड है, जो इंडियन कॉटन है, उसकी डिमांड जो है आपको काफ़ी हाई देखने को मिलेगी। जो कॉटन यार्न है जो भारत से जाता है उसकी pakistan में आपको काफ़ी डिमांड देखने को मिलेगी। अब कॉटन की डिमांड जो है pakistan में क्यों बढ़ रही है? क्योंकि जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट है ना वो भी यहाँ पे बढ़ रहा है। अगर आप 2020 में देखोगे तो pakistan में जो कॉटन प्रोडक्शन है वो काफ़ी कम हुआ है और जो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज है उनका जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट है वो काफ़ी यहाँ पे बढ़ा है। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को जो है कॉटन की ज़रूरत है एक्सपोर्ट के लिए। 2019 में जब pakistan ने इंपोर्ट को बैन किया था उसके बाद जो है प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो काफ़ी यहाँ पे बढ़ गई थी, क्योंकि क्योंकि भारत से जो है pakistan में कॉटन नहीं जा रहा था तो pakistan दूसरे देश से खरीदता था और उसके बाद जो प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो यहाँ पे काफ़ी बढ़ गई है। लेकिन अब अगर भारत से कॉटन जाता है तो डोमेस्टिक जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको अपनी जो प्रोडक्शन की कॉस्ट है वो यहाँ पे कम करनी पड़ेगी। और इसके अलावा जो गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं pakistan में उनको भी जो यहाँ पे काफ़ी बेनिफिट होगा। इसके अलावा जो मैन्युफैक्चरर्स हैं और जो भारत में जो एक्सपोर्टर्स हैं उनको भी जो है उनको भी जो है यहाँ पे काफ़ी प्रॉफिट होगा। इसके बाद भारत सरकार की कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है, लेकिन अगर आप देखोगे तो pakistan ने बैन लगाया था, भारत ने जो है बैन यहाँ पे नहीं लगाया था। तो अब जो है मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ कि क्या भारत को जो है यहाँ पे pakistan के साथ ट्रेड करना चाहिए या नहीं। तो कमेंट बॉक्स में जो है इसका आपको आंसर देना है, तो कमेंट बॉक्स में जो है आप कमेंट कर सकते हो। तो ये था इस वीडियो का एंड और उम्मीद करता हूँ कि आपको जो यहाँ पे काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। तो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद and God bless you all.